So hey guys welcome back. कैसे हैं आप सब? एंड ये मैं कोशिश किया हूँ कि जितना छोटा से छोटा हो सके इसको पूरा एक तरह से कंपाइल्ड वर्जन बनाऊँ इसका, एंड कुछ हद तक सक्सीड भी हुआ हूँ मैं इस मामले में। सो, ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। बेसिकली जो मैंने इकोनॉमिक सर्वे कवर किया था cgpsc egyan में, उसका ये एक तरह से संक्षिप्त वर्जन है। तो जैसा कि मैंने आपको बोला बोला था कि पटवारी के पहले मैं इसको लेके आऊँगा, सो पटवारी मेरे ख्याल से परसों हैं, सो आप लोग को एक तरह से एक कंसाइज वर्जन मिल जाएगा इस चीज़ में। तो चलिए बिना कोई देरी के स्टार्ट करते हैं। सो जीडीपी के बारे में है, जो सकल घरेलू उत्पाद की गणना का जो बेसिकली जो बेस जो ईयर है वो माना गया है 2011 एंड 12। अब इसमें जो सकल घरेलू उत्पाद जो मार्केट रेट पे है वो कुछ है हमारा दो करोड़ इक्यावन लाख चवालीस हज़ार सात सौ चौदह लाख, तो वृद्धि दर है वो twelve point seven six percent है। बट जो जीएसडीपी होता है, जो जिसको आधार वर्ष से माना जाता है, जो फिक्स्ड रेट रहता है, जो ओरिजिनल हम लोग इसको कंसीडर करते हैं, ठीक है, तो वो हमारा है कितना, दो करोड़ दो लाख अठारह हजार, ठीक है, एंड समथिंग समथिंग, सो इतना लाख है बेसिकली। सो विकास दर कितनी है हमारी? विकास दर मेन रहता है, जो ग्रोथ रेट है हमारा वो सेवन पॉइंट जीरो सेवन है, ये याद कर लीजिए। जो नेशनल है वो सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट है, और डिमोनेटाइजेशन के कारण ये एट परसेंट नहीं जाएगा अब, अब ये फिर सेवन परसेंट में आ जाएगा जो इस साल का जो आएगा, because बहुत सारे लोग ऐसा प्रिडिक्ट कर रहे हैं, because okay. So sector wise देखते हैं हम। पहला जो है एग्रीकल्चर में कितना ऊपर बढ़ा है, वो बढ़ा है one, zero point four seven percent, और इंडस्ट्रियल सर्विस में बना है सेवन पॉइंट जीरो सेवन परसेंट, और ग्रोथ रेट जो विकास दर है वो नाइन पॉइंट एट वन परसेंट है, जबकि नेशनल जो नाइन पॉइंट टू परसेंट है। पर कैपिटल इनकम जो है हमारा टू थाउजेंड फिफ्टीन और सिक्सटीन में वो eighty one thousand seven hundred and fifty six है, जबकि हमारा नेशनल जो है वो ninety three thousand two hundred and thirty one है। सो नेक्स्ट आते हैं हम लोग सेक्टरल कंट्रीब्यूशन इन जीएसडीपी, जो कि फिक्स्ड प्राइस में जो क्षेत्रवार अंशदान है उसके बारे में। एग्रीकल्चर में वो सोलह दशमलव नौ परसेंट है, इंडस्ट्रीज में है forty six point three percent, then सेवाएं जो सर्विसेज सेक्टर्स हैं उसमें थर्टी सिक्स पॉइंट एट परसेंट है। अब फेयर प्राइस शॉप मतलब उचित मूल्य की जो दुकानें हैं वो अर्बन जो है वो तेरह सौ तीस दुकानें हैं और ग्रामीण जो है वो ग्यारह सौ दो दुकानें हैं। कुल मिला के होती हैं बारह सौ बारह हजार, सॉरी ग्रामीण जो है वो ग्यारह हजार दो दुकानें हैं, ठीक है, और कुल मिला के होते हैं बारह हजार तीन सौ बत्तीस।
सो, आपको ये देख के लग रहा होगा कि होगा कि मैं अब अगला वा, वाला क्या लेके आने वाला हूँ, है ना। तो अब है कृषि के बारे में। तो नेट क्षेत्र जो है वो इतना है करीबन आपका देख लीजिएंगे आप लोग कि छियालीस लाख अस्सी हज़ार कुछ है। जो मैक्सिमम है वो राजनांदगांव में दोहरी फसल होती है उसमें है। ये पॉइंट उतना इंपॉर्टेंट है नहीं। मिनिमम जो है सबको पता है नारायणपुर पे है। सो बैंक्स कितने हैं आप देखते हैं। बैंक्स टोटल 51 है एज ऑफ थर्टी ऑफ सितंबर 2015, जितना इकोनॉमिक सर्वे में कवर किया गया है। और ब्रांच कितने हैं वो है 2485 और एटीएम जो है उनसे ज़्यादा है 2639। इरिगेशन देखते हैं, 31% इरिगेशन इरिगेटेड लैंड है और 69 मंडियाँ हैं और उप मंडियाँ जो है वो 118 हैं, ठीक है। सो ये समझ समझ में आ गया, रिवाइज हो गया। अब आते हैं कंज्यूमर प्राइस प्राइस इंडेक्स, मतलब कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। तो दिसंबर तक ग्रामीण का जा था 8.6, अर्बन जो शहरी या नगरी का था 3.7 और कंबाइंड जो है वो 6.8। तो मैंने कई बार आपको बताया है कि रूरल याद कर लो तो आपको कंबाइन कंबाइन याद हो जाएगा, कंबाइन याद कर लो तो रूरल याद हो जाएगा हो जाएगा। आपको सिर्फ अर्बन या नगरी जो है वो 3.7 को याद करना है, ठीक है, क्यों, क्यों, क्योंकि जस्ट उल्टा है ये दोनों, मतलब इंटरचेंज है एक तरह से, मिरर इमेज बोल सकते हो आप। देन जो एग्रीकल्चर, जो कृषि श्रमिक क्षेत्र में जो उपयोग उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है वो 4.6% मतलब 825। फिर आपका जो ग्रामीण श्रमिक है जो 829 उसमें 4.8% बढ़ा है। यहीं तक के जो मूल्य सूचकांक जो कि श्रमिक में है वो 4.97% है, ठीक है, 5.88% जो कि भिलाई तरफ का नापा गया है। देन जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है उसमें गिरावट आई है 0.7% की। ओके, सो नाउ आते हैं सार्वजनिक वितरण प्रणाली में पारदर्शिता, ये आपके एक स्कीम्स हैं। फिर पीडीएस की ऑनलाइन सुविधा है। चावल जो है वो 2008 से चालू है, 7 से चालू है, फरवरी 2007 से, ठीक है। अच्छे से इसको थोड़ा सा रख लो। चावल उत्सव चालू है। ये उचित मूल्य की दुकानें हैं, वहाँ पे प्रत्येक माह की 7 तारीख को आयोज-, आयोजित होता है। फिर कॉल सेंटर देखते हैं, ये नंबर है हमारा, फिर अठारह सौ, दो सौ तैंतीस, तीन हज़ार छः सौ तिरसठ। ये जन भागीदारी वेबसाइट क्या है, W W W dot Khadya dot N I C dot in slash citizen. फिर ई केरोसिन योजना है, सबको पता है, 98 थोक केरोसिन डीलर हैं और 12,332 उचित मूल्य की दुकानें हैं।
फिर आते हैं लोक वित्त मतलब पब्लिक फाइनेंसेस में। तो वित्तीय वर्ष में कुल राजस्व प्राप्तियों में पिछले साल की तुलना में अठारह दशमलव एक आठ की वृद्धि आई है। कितने की वृद्धि आई है? अठारह दशमलव एक आठ। फिर वित्तीय वर्ष में कुल राजस्व जो है वो thirty one point five five percent, मतलब फॉर इंग्लिश मीडियम बोलते बता देता हूँ मैं आपको, टोटल रेवेन्यू जो है वो thirty one point five five percent की वृद्धि आई है, जिसमें वो पिछले साल की तुलना में 24.17% की वृद्धि है। देन जो टैक्स का योगदान है टोटल रेवेन्यू में वो है 34.66%। तो ये अच्छे से ये सब याद कर लो आप लोग, 34.66 और 31.55 कर लो। 34.66 जो है वो टैक्स का योगदान है, ओके। और ये हमारा है कुल टोटल टैक्स रेवेन्यू और ये हमारा है टोटल रेवेन्यू, ठीक है, कुल राजस्व, ये कुल कर राजस्व ऐसा है, ओके। सो फिर कुल गैर कर राजस्व जो है उसमें वो जो है कितना है, इक्कीस हजार छह सौ संतावन दशमलव पच्चीस करोड़ रुपए, जिसमें केंद्रीय सरकार से बारह हजार नौ सौ चौरानवे दशमलव दो छह करोड़ रुपए मिला है। फिर आते हैं 2015-16 में राजस्व प्राप्ति रुपीस कितना होगा ये, पाँच लाख उन्यासी हजार तीन सौ पैंसठ करोड़ एवं राजस्व एवं राजस्व जो रुपीस तिरपन हजार बयालीस करोड़ अनुमानित है। इस प्रकार राजस्व अधिके जो है वो एक्स्ट्रा एक्सेस जो है वो forty two point two six point six four crore दर्शाता है। सो नेक्स्ट बैंकिंग क्षेत्र का योगदान कितना है, वो है सात लाख पच्चीस हजार चार सौ साठ लाख रुपए अनुमानित है, और ये हम लोग पहले से कवर कर चुके हैं, तो इफ़ यू वांट आप फिर से रिवाइज कर सकते हैं। फिर प्राथमिक कितनी वृद्धि हुई है, 15.27 की वृद्धि हुई है। फिर प्रधानमंत्री जन धन योजना कब चालू हुई थी, ये याद रख लो आप लोग, 15 जनवरी तक इसका, इसमें करीबन 90 लाख आ, खाते जुड़ गए हैं। फिर आपके आते हैं राज्य के जिलों में केंद्रीय सरकारी बैंकों की संख्या जो है या उनके कार्य शाखाओं की संख्या अब 248 पहुंच चुकी है। 2014-15 में बैंकों की जो अंश पूंजी थी वो 28,029.23 लाख रुपीस है, जिसमें से राज्य शासन का अंशदान जो है वो छोटा सा ही है, तेरह सौ अंठानवे दशमलव शून्य दो लाख रुपए है, ठीक है। अब छत्तीसगढ़ सहकारी संघ की कुल कितनी समितियां हैं, वो है 543। सो फिर से आते हैं एग्रीकल्चर एंड रिलेटेड सेवाएं, मतलब कृषि एवं संबंधित सेवाएं पे। तो 2015-16 के आंकड़ों के अनुसार कुल सिंचित स्रोत में से लगभग 31% जो है वो सिंचित है, मतलब सिंचित है, ओके, सूचित नहीं है, ये सिंचित है।
अब 31 परसेंट इरिगेटेड लैंड हमारे पास है। राज्य कृषि विकास योजना के अंतर्गत प्रदेश में एक उर्वरक गुण नियंत्रण प्रयोगशाला, कृषि यंत्र प्रशिक्षण प्रयोगशाला तथा कृषि प्रशिक्षण अकादमी की स्थापना की गई है। सो गाइज ये सारे योजनाएँ मैंने इकोनॉमिक सर्वे के कवर कर लिया है, ठीक है। दो, दो क्या बोलते हैं वीडियोस है, दोनों वीडियोस, वीडियोस में पूरे के पूरे योजनाएँ कवर्ड हैं, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा होगा। मेरे ख्याल से एक घंटे में आपका ये वीडियो प्लस वो दो वीडियो पूरे कवर हो जाएंगे। फिर शाकंभरी योजना क्या है, पाँच हॉर्स पावर तक का विद्युत डीजल केरोसिन चलती पंप पर पचहत्तर परसेंट अनुदान एवं कूप निर्माण पर पचास परसेंट अनुदान दिया जाता है। सो अब आते हैं खनिज मतलब मिनरल्स पे। सोलह परसेंट इसका योगदान है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ का राज्य का लगभग ट्वेंटी सेवन परसेंट राजस्व खनिजों के दोहन से खनिज के रा, राजस्व के रूप में प्राप्त होता है। मतलब खनिज राजस्व मतलब क्या होता है कि मिनरल से जो रेवेन्यू मिलता है हमको वो ट्वेंटी सेवन परसेंट मिलता है रेवेन्यू पे। फिर देश में सिक्सटीन परसेंट है, by the way I am correcting it again, देश में सिक्सटीन परसेंट है, ओके, छत्तीसगढ़ का। फिर राज्य में विश्व स्तरीय अयस्क भंडार जो है वो दंतेवाड़ा, बस्तर, कांकेर, दुर्ग, राजनांदगांव और कवर्धा जिले में है। लो आय मतलब ठीक है। फिर आते हैं दो हज़ार पंद्रह सोलह में देश में इतने करोड़ मुख्य खनिज का दोहन किया गया। तो बेसिकली आपको क्या करना है कि छत्तीसगढ़ का योगदान कितना था, एट पॉइंट टू परसेंट था और दो हज़ार पंद्रह में बारह परसेंट के आसपास होगा। सो अब आते हैं राजस्व आय दो हज़ार तेरह चौदह में बत्तीस दशमलव सॉरी बत्तीस सौ दस करोड़ जो है वो चौदह पंद्रह में आ, कितना है, पैंतीस सौ उनसठ करोड़ और पंद्रह सोलह में कि दिसंबर तक चौबीस सौ सोलह करोड़ तक हो चुके हैं राजस्व आय, मतलब आपका रेवेन्यू से जो इनकम मिलती है। सो ये आपका बेसिकली मैंने आपको एक डेटा दे दिया है कि कैसे कितना कब था, तो आप देख सकते हैं कि अभी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। ओके, दो हज़ार तेरह बारह तेरह में माइनस में था क्योंकि बेस वर्ष हमारा दो हज़ार ग्यारह बारह है, अच्छे से याद कर लीजिएगा इसको। सो ये आपके भागीदारी हैं पूरे। अब नेक्स्ट आते हैं सिंपल सा चीज़, कोयले का कितना है। कोयले का उत्पादन जो है वो बाईस परसेंट है और मूल्य के उसमें दस परसेंट है। आयरन ओर का उत्पादन जो है बाईस दशमलव आठ परसेंट है, मूल्य में वो बत्तीस परसेंट है। चूना पत्थर मतलब आपका लाइम स्टोन का एट परसेंट है, ठीक है। डोलोमाइट का जो है वो उनतालीस दशमलव तीन परसेंट है। बॉक्साइट जो है वो है सात परसेंट, तीन सबको पता है कि वो रहेगा सौ percent. Okay, so iron, dolomite और टीन में छत्तीसगढ़ पहले नंबर पे है प्रोडक्शन पे। स्टोरेज में लोहे, कोयले में जो है वो सॉरी not iron, कोयला, डोलोमाइट और टिन में। कोयले का प्रोडक्शन में तो फर्स्ट में है, लेकिन आपका स्टोरेज में वो सेकंड, अ, थर्ड नंबर पे है। अब आते हैं इंडस्ट्रीज में, तो ऑटोमोटिव उद्योग नीति जो है वो 2012 को नॉन कोर सेक्टर के उद्योगों की स्थापना के लिए लगाई गई थी। ये पंचवर्षीय है, तो इसका जो कार्यकाल है वो 1 नवंबर 2012 से 31 अक्टूबर 2017 तक है। फिर एक आप यहाँ पर देख सकते हैं 5 पॉइंट है कि मूल्य संवर्धित कर प्रतिपूर्ति, केंद्रीय विक्रय कर में छूट, प्रवेश कर भुगतान में छूट, विद्युत शुल्क में छूट, शुल्क में छूट, स्टाम्प ड्यूटी छूट और पंजीयन शुल्क पर छूट। सो नेक्स्ट ये देख सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए कि स्टील का कितना उत्पादन होता है, वो होता है 15 मिलियन टन, अम, अ, और सेम जो होता है वो एल्यूमिनियम के, अ, एल्यूमिनियम का नहीं सॉरी, अ, 3.5 मिलियन टन जो होता है वो, अ, एल्यूमिनियम का होता है। बेसिकली मैं राष्ट्रीय उत्पादन की बात कर रहा, सेम है दोनों का, 30% भागीदारी है राष्ट्रीय उत्पादन, मतलब नेशनल में जो लेवल पे जो होता है। सीमेंट आपका 18 मिलियन टन है, वो 15% की भागीदारी है उसमें, और स्पंज आयरन जो है उसमें 12.47% की भागीदारी है। सबसे हाईएस्ट अपना लार्जेस्ट प्लांट है हमारा जे इस रायगढ़ में, स्पंज आयरन का जिंदल का है। तो स्टील का कितना है पंद्रह परसेंट, पंद्रह मिलियन टन, तीस परसेंट। सीमेंट का कितना है 18 मिलियन टन और 15%। एल्यूमिनियम का कितना है 3.5 मिलियन टन और 30%। स्पंज आयरन का कितना है 10 मिलियन टन और 12.47%। ओके, अब आते हैं औद्योगिक विकास निगम। सो औद्योगिक पार्क कहाँ कहाँ पे है पता है आपको? मेटल पार्क जो है रायपुर के रावण रावत भाटा में है। इंजीनियरिंग पार्क बने हैं वो है आपका हथखोज भिलाई के निकट जो है ग्राम उसमें है। फिर, अ, 3 मेगा फूड पार्क हैं जो बगौद जिला धमतरी और कहाँ राजनांदगांव ऐसे जगह पे है। फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग पार्क जो है वो न्यू रायपुर में है। फिर नवीनतम वार्षिक सर्वेक्षण के हिसाब से 3 महत्वपूर्ण उद्योग हैं जो खाद्य उत्पादों का विनिर्माण करते हैं, इसको हम देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। ये देखिए, नवीनतम वार्षिक सर्वेक्षण 2013-14 के हिसाब से 3 महत्वपूर्ण उद्योग हैं जो खाद्य उत्पादों का विनिर्माण करते हैं। तो कौन-कौन से 3 हैं? बेसिकली गैर धात्विक उत्पादों का विनिर्माण है, फिर मूल धात्विक उत्पादन, फिर आता है सकल घरेलू उत्पाद जिसमें से, आ, जो है उद्योग हैं जो कि देखिए ये 3 है, खाद्य उत्पादों, गैर धात्विक और मूल धात्विक उत्पादन। तो आपका 3.11, 13% और 7.41% है। तो खाद्य का कितना है 3.11, गैर धात्विक का है 13% जीडीपी में योगदान, और मूल धात्विक मतलब बेसिकली जो है उनका है 74.1%।
सो ये सिंपल से एक out of the context topic है, पूछेगा आपसे कि बांस कला केंद्र कहाँ पे है, तो वो बस्तर में है, ये भी इकोनॉमिक सर्वे में था, सर्वे में सॉरी। अब आते हैं सिंपल सी बात विद्युत परियोजना में, तो 8.34% का जीडीपी है। और देखिए विद्युत उत्पादन की कुल क्षमता जो थी वो 2000 में तेरह सौ संतावन संतानवे थी, ठीक है, दो हज़ार वर्ष दो हज़ार में। अब वो अभी जो हो गई थी 2015 में वो ट्वेंटी फोर पॉइंट ट्वेंटी चौबीस चौबीस दशमलव सात शून्य हो गई थी, ठीक है। इसमें अठहत्तर प्रतिशत की वृद्धि आई है पंद्रह वर्षों में। और विद्युत लाइन जो है करीबन छब्बीस हज़ार दो लाख पैंसठ हज़ार के आसपास है। फिर आपको पता है कि उन अभी तकरीबन शायद nineteen seventy two seven twenty कुछ गांव हो चुके हैं, बट बेसिकली हमको इकोनॉमिक सर्वे देखना है तो इसमें से 95% जो है ग्राम विद्युतीकृत है। मैं आपको, आपको कई बार बता चुका हूँ ये, है ना। अब बचे कुछ 1080 ग्राम है ना, तो इसके मुकाबले में मैंने जो योजना में जो अच्छे से बताया गया है कि कौन राजीव गांधी मिशन, राजीव गांधी के अंदर जो स्कीम है उसके अंदर है, कौन दीनदयाल आवास के अंदर है, तो वो वहाँ पे आप देख सकते हैं योजना जो है। मैं इसके बाद वो दोनों वीडियो का लिंक दे दूंगा आपको। फिर ये सिंपल सी बात है कि आपका जैसे आप लोग बोलते हैं कि सर पूरे साल का बताइए, तो ये पूरे साल का है आपके लिए कि कौन से साल में कितना था, तो हिस्सा कितना था, फिर वृद्धि कितनी हुई, है ना। तो अभी करीबन पंद्रह, पंद्रह लाख के आसपास है जो आपका सकल घरेलू उत्पाद है। फिर आते हैं आपके जो पावर प्लांट है कितने, तो यहाँ पे आप दो मिनट स्लाइड पॉज कर लीजिए अपना और चेक कर लीजिए, एक बार रिवाइज कर लीजिए आपका सही है कि नहीं अच्छे से पूरा, है ना। सो आगे बढ़ते हैं अब। बेसिकली जो मार, आ, मारवा थर्मल पावर प्लांट है वहाँ पे आप अगर आ, वहाँ पे अभी इकाई चालू होने वाली है तो बढ़ेगा अभी और, तो वो आप चेक कर लीजिएगा एक बार अगर क्वेश्चन ऐसा कुछ आया तो, ठीक है। तीन, आ, फिर आते हैं राज्य मार्ग में, जो सत्रह रा, राष्ट्रीय राज्य मार्ग हैं जो कि कुल तीन हजार अठहत्तर किलोमीटर के हैं। फिर आते हैं सर्वाधिक योगदान प्रतिशत जो है वो ग्रामीण मार्ग का है जो कि बयालीस दशमलव चार दो प्रतिशत है। फिर चौदह पंद्रह से पंद्रह सोलह तक जो वायु परिवहन में यात्रियों में जो है वो की संख्या में तीस दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है, मतलब इंक्रीज हुआ है। वैसे जो माल वाहन है, जो कि जो माल गाड़ी जो होती है उसमें नाइन पॉइंट नाइन परसेंट का वृद्धि हुआ है, तो it's good good sign. So ये देखिए, ये जो है सबसे मेन कि राष्ट्रीय राजमार्ग जो है वो nine point five three percent बसा है स्टेट में, और स्टेट मार्ग मतलब राज्य मार्ग जो है, जो कि स्टेट हाईवेज जो है वो है आपके thirteen point five seven percent. फिर जिला मार्ग और ग्रामीण मार्ग ही बहुत सारे हैं, तो ग्रामीण मार्ग जो है फोर टू पॉइंट फोर टू है और three point three four point four eight percent जो है वो आपका मुख्य जिला मार्ग है। सो गाइज एंड ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन जो दिया हुआ था इकोनॉमिक सर्वे में, आप आराम से याद कर लीजिए इसको। बिलासपुर में कौन सा विमानतल है? बिलासपुर है। जगदलपुर में जगदलपुर है। भिलाई में है नंदिनी, ठीक है, तो भिलाई में नंदिनी विमानतल, बैकुंठपुर में बैकुंठ है, रायगढ़ में जेएसपीएल होगा, अंबिकापुर याद कर लीजिए वहां पर दरिमा है।
और जशपुर में अगडी हवाई पट्टा है और दुर्ग में डोंडी हवाई पट्टी है, ठीक है। तो डोंडी का दुर्ग, जशपुर का अगडी और अंबिकापुर का दरिमा, बाकी सबको आपको याद हो जाएगा। So guys this is it, thank you for watching this video, I hope you like it. Please if you like it, आपको क्या करना है, थम्स अप कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब आप करेंगे तो आपको बाकी चैनल्स के बाकी भी वीडियोस मिलेंगे। And if you want the PDF, I will give you the down download link, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। I will make it, I will make it a very reasonable cost for you if you want. So have a nice day guys and happy learning. Best of luck for Patwari exam.